प्रोजाना ताजा खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस खबरे सबसे पहले परिजनों ने इसके लिए डॉक्टरों पर लापरोही का आरोप लगा कर कुछ देर के लिए हंगामा भी किया हाला कि बाद में परिजन शव लेकर घर चले गए लेकिन रविवार को घटी इस घटना से सदर अस्पताल की विवस्था की एक बार फिर पॉल खुल गई देश प के लिए डैश इस बीचवे बलड की विवस्था भी करके आ गए लेकिन बच्चे को न तो ऑक्सीजन मास्क लगाने और नहीं बलड चढ़ाने कोई नहीं आया खुद ही ऑक्सीजन चढ़ाने की कोशिश करते रहे परिजन नगीना ने बताया जब बेटे की हालत बेगरने लगी तो उन्होंने वार्ड में शोर मचाना शुरू कर दिया दैश मारोते बिलगती रही फिर भी मदद करने कोई नहीं आया इस बीच बेटे को तडपता देख मुझे कुछ समझ में नहीं आया मैंने बेट के पास रखे ऑक्सीजन के सिलेंडर से खुद ही ऑक्सीजन लगाने की कोशिश करने लगा लेकिन मैं चाकर भी ऑक्सीजन नहीं लगा पाया और मेरे सामने मेरे लाल की आंखे हमेशा हमेशा के लिए बंद होगी उधर डॉक्टर ने कहा हिमोगलोबीन की कमी के कारण बच्चे की मौत हुई है